नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, मौर्य साम्राज्य। ध्यान रखिएगा, ठीक, हमने अभी विगत क्लासेस में हमने क्या पढ़ा है, हमने ये पढ़ा है कि मगध साम्राज्य का उत्कर्ष कैसे हुआ, ठीक है, आपके राजगृह में। ध्यान रखिएगा, हम इसी क्रम में मगध साम्राज्य के उत्कर्ष के क्रम में चार वंशों के बारे में पढ़ेंगे। पहला हर्यक वंश, दूसरा शिशुनाग वंश, तीसरा नंद वंश और चौथा वंश है आपका मौर्य वंश। तो ध्यान रखिएगा, नंद वंश के जो अंतिम शासक थे घनानंद, ठीक, जो कि क्रूर शासक थे, ध्यान रखिएगा क्रूर, ठीक, वो उनका प्रमुख उद्देश्य क्या था कि ठीक है, धन अर्जित करना और अपने क्षेत्र को प्रसार करना। ठीक, इसी क्रम में ध्यान रखिएगा, ठीक, जब जैसे ही चाणक्य को, जो कि तक्षशिला के एक पंडित थे, चाणक्य को यह आभास हुआ, ये पता चला कि सिकंदर भारत में आक्रमण कर सकता है या करने वाला है, तो वो उस चीज को सूचना लेके, ठीक है, घनानंद के पास गया था। घनानंद ने इन सारी चीजों को अस्वीकार कर दिया और उनका अपमान करते हुए वापस भेज दिया। जब वो वापस आ रहा था तो इसी क्रम में, ठीक, ध्यान रखिएगा, वापस आ रहा था अर्थात अपमानित होकर वापस आ रहा था, ठीक है, मन में बदले की भावना थी, ठीक है, तो वापस आते समय एक क्षेत्र पड़ा जहां पर एक बच्चा जो है, कुछ बच्चे जो है, ठीक, पेड़ के नीचे में एक खेल खेल रहे थे। उसमें एक बच्चा जो है राजा बना हुआ था, ठीक, और अपने दोस्त अर्थात गरेड़िए, वास्तव में वो गरेड़िए बच्चे थे, भेड़ चरा रहे थे, ठीक, तो उन्हीं में से, उन्हीं गड़ेरियों में से एक बच्चा जो है राजा बना हुआ था और अपने, ठीक, प्रजा के साथ, ठीक, व्यवहार कर रहा था, ठीक, कुछ इस प्रकार का वो समझिए न्याय संबंधी कार्य कर रहा था खेल खेल में, ठीक, और उसी पेड़ के नीचे बैठा हुआ था चाणक्य यानी चंद्रगुप्त, ठीक, तो उस बच्चे के, ठीक, निर्णय से वो बहुत प्रभावित हुआ, तो उसी बच्चे को उस गड़ेरिए से फिर वापस पुनः खरीद कर, ठीक है, वो कहाँ ले गया, तक्षशिला, और उसी बच्चे का नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ये पूछा भी गया है कि वो बच्चे कौन सा खेल खेल रहे थे, तो उस खेल का नाम है राजकीलम। ध्यान रखिएगा, क्या, राजकीलम, ठीक है। अब वो जो बच्चा है कहाँ चला गया, तक्षशिला, और तक्षशिला में चंद्रगुप्त के, ठीक है, दिशा निर्देश में, शिक्षण में, ठीक, उसने शस्त्र अस्त्र की शिक्षा प्राप्त की। अब उसी को ध्यान रखिए, उसी चंद्रगुप्त को, ठीक है, आगे करके यहाँ पर, ठीक है, घनानंद के साथ युद्ध हुआ और घनानंद को पराजित करके, ठीक है, चंद्रगुप्त ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। यही है वो चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। अब हम इनके बारे में पढ़ लेते हैं, तो ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य की का जन्म कब हुआ, ठीक है, उनके माता पिता कौन थे, वो किस वंश से थे, ठीक, इसके संबंध में बहुत ही अलग अलग मत है, ठीक है, तो उस चीज पे बहुत फोकस नहीं करना है अपने को, बस इतना जानना है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है 322 ईस्वी पूर्व जो है गद्दी पे बैठा। क्लियर है? चलिए अब देख लेते हैं क्या करके, ठीक, 322, ध्यान रखिएगा 322 के आसपास हुआ था ये, 322, 322 ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य जो है, ठीक है, चाणक्य के सहयोग से घनानंद को पराजित करके, ठीक है, राजगद्दी पे बैठा। ठीक है, हमको जानकारी कहाँ से पता चला है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र और मेगास्थनीज के इंडिका से। ध्यान रखिएगा, ये ऐसे दो सोर्स है, ठीक, सोर्स है जिसके माध्यम से हमको पता चला है कि, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जो है, ठीक, उसका शासन किस प्रकार का था, ठीक, वो किस प्रकार से शासन करता था, किन किन युद्धों में विजय प्राप्त किया था, कहाँ से? अर्थशास्त्र से और इंडिका। इसी अर्थशास्त्र के रचनाकार कौन है? कौटिल्य। और कौटिल्य और कोई नहीं है, यही चाणक्य है और यही विष्णुगुप्त है। ध्यान रखिएगा, इन्हीं को, ठीक, विष्णुगुप्त के भी नाम से जाना जाता है चाणक्य को, विष्णुगुप्त। ठीक है, चलिए, ये तक्षशिला के पंडित थे, ध्यान रखिएगा, कहाँ के पंडित थे? तक्षशिला के पंडित। क्लियर है? अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब हम देखते हैं, ठीक है, कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है, इसने अपनी प्रारंभिक राजधानी पटना को बनाया, अर्थात पाटलिपुत्र को। कहाँ को? पाटलिपुत्र को। मैं आपको बता चुका हूं कि केवल एक बार, ठीक है, आपका राजधानी परिवर्तन हुआ है, पाटलिपुत्र से वैशाली गया है, पुनः ठीक वैशाली से पाटलिपुत्र आया। उसके बाद काफी लंबे समय तक पाटलिपुत्र जो है, ठीक, वो भारत की या मगध साम्राज्य की राजधानी रही है। अभी भारत कहना उचित नहीं होगा, अभी मगध साम्राज्य कहिए आप। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इनके गुरु थे चाणक्य, जिसके भी हम चर्चा कर रहे थे, कौटिल्य अर्थात विष्णुगुप्त। चलिए, ये तो हो चुका। ठीक है, जाति के विषय में मतभेद है, इसकी भी हम चर्चा कर चुके हैं। ठीक, ध्यान रखिएगा, बौद्ध ग्रंथ जो है, सॉरी, आपके ब्राह्मण ग्रंथ या ब्राह्मण साहित्य में, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र जाति का बताया गया है। ठीक, किस जाति का? शूद्र जाति का। जबकि बौद्ध और जैन साहित्य में इनको क्षत्रिय जाति, क्षत्रिय कुल से संबंधित माना गया है। क्लियर है? ठीक है, तो इस बारे में मत एक क्या नहीं है, ध्यान रखिए, मत भिन्नता है। ठीक, अब यहाँ पर एक और अभिलेख है, एक साक्ष्य है, जहां से हमको चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, और वो है गुजरात का गिरनार अभिलेख। ध्यान रखिएगा, वास्तव में चंद्रगुप्त मौर्य का जो साम्राज्य है गुजरात के सौराष्ट्र तक था, और सौराष्ट्र में एक पर्वत है गिरनार, और उसी गिरनार के ऊपर में एक अभिलेख मिला है। ठीक, ध्यान रखिएगा, कौन सा अभिलेख? जूनागढ़ अभिलेख। ध्यान रखिएगा, जिसके रचयिता कौन थे? रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। तो इससे ये पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासन है वो सौराष्ट्र तक था, ठीक, अर्थात वर्तमान के गुजरात तक था। क्लियर है? ठीक है, तो ये आपसे पूछा जाएगा कि जूनागढ़ अभिलेख कहाँ पर है, तो ये गुजरात में है। ठीक, इसके रचनाकार कौन है या कौन है इसके बनाने वाले, तो वो है रुद्रदामन। तो उसी स्थान पे आगे जाके क्या हुआ, ध्यान रखिएगा, आगे जाके सौराष्ट्र के गवर्नर, ध्यान रखिएगा, पुष्पगुप्त ने उसी स्थान पे चंद्रगुप्त मौर्य के कहने से सुदर्शन झील का निर्माण करवाया। ये भी प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, किसके कहने पे? चंद्रगुप्त मौर्य के कहने पे उसी गिरनार पर्वत के पास क्या बनाया गया? सुदर्शन झील। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पुष्पगुप्त का नाम आएगा सुदर्शन झील के साथ और जूनागढ़ अभिलेख का नाम आएगा रुद्रदामन के साथ। ठीक है, व्यक्ति क्या करते हैं, थोड़ा हौच पौच हो जाता है। ठीक, तो इसको आप थोड़ा सा संभल के रहिएगा यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब यहाँ पर ये देखते हैं कि जब चंद्रगुप्त मौर्य, अभी हमने चर्चा किया था कि सिकंदर का आक्रमण होने वाला था, ठीक है, जिसकी सूचना चंद्रगुप्त विष्णुगुप्त के माध्यम से घनानंद को मिला, ठीक है। वास्तव में वो उस चीज को प्रिडिक्ट नहीं कर पाया, लेकिन वास्तव में ये युद्ध होना था, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर एक युद्ध होता है, ठीक है, सिकंदर तो नहीं आता है, लेकिन अब यहाँ युद्ध होता है एक यूनानी शासक से, किसका? चंद्रगुप्त मौर्य का। तो अब इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो पहला युद्ध ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य वर्सेस सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर नाम है। इन दोनों के मध्य युद्ध होता है और इस युद्ध में चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो जीत जाता है, ठीक है। क्या होता है? चंद्रगुप्त मौर्य की विजय प्राप्ति होती है। और यहाँ पर ठीक है कुछ शर्तें होती है, ध्यान रखिएगा। हमेशा क्या होता है, जो जीतने वाला पक्ष है वो हारने वाले पक्ष को कुछ शर्तें लादता है अपनी तरफ से। तो यहाँ पर दो प्रमुख शर्तें थी। पहला शर्त यह था कि जो सेल्यूकस का की पुत्री है, सेल्यूकस की पुत्री, उसका विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करना है, ठीक है, करा दिया जाना है, ठीक, जिसका नाम हेलेना था। और वास्तव में ठीक शर्त के अनुसार ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य का विवाह किससे हो जाता है? हेलेना से, ठीक है। और इसी के उपहार स्वरूप, ठीक, ध्यान रखिएगा, कौन? आपके सेल्यूकस निकेटर, वो जैसे अभी दहेज प्रथा टाइप का कुछ होता है, गिफ्ट देते तो चार प्रकार, चार जो है प्रांत उन्होंने दिया। कौन कौन सा? एरिया, आरकोशिया, जेड्रोसिया और पेरिप मिसाई मिसडाई, पेरिप मिसडाई, ध्यान रखिएगा, ठीक है, खतरनाक नाम है ना, ठीक। तो ये जो है चार प्रकार के अलग अलग प्रांत को उनको गिफ्ट दिए। अगर इन्हीं को हम, ठीक है, सामान्य भाषा में कहेंगे तो काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, ध्यान रखिएगा कौन कौन सा? काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, यही वो चार स्थान है, ठीक है। इसका वर्णन, इस युद्ध का वर्णन जो है सभी जगहों में नहीं है, ध्यान रखिएगा। इसका, इस युद्ध का वर्णन केवल केवल एथेंस ने किया है। किसने किया है? एथेंस। इस चीज को भी ध्यान रखिएगा, फोकस कीजिएगा। पहला ये युद्ध हो गया। ये युद्ध कब लड़ा गया था? 305 ईस्वी पूर्व। ये गद्दी पे क्या कब बैठे थे? 322 में, ध्यान रखिएगा, 322 ईस्वी पूर्व में गद्दी पे बैठे थे, ठीक, 305 में युद्ध हुआ, ठीक है। और इसका वर्णन कौन किया है? एथेंस ने किया है। क्लियर है, ठीक। अब देखते हैं यहाँ पर इनके समय में देखिए लड़ाई तो हो गया, ठीक, सेटलमेंट भी हो गया, ठीक, लड़ाई होने के बाद यहाँ सेटलमेंट भी हो जाता है, एक हिसाब से दोनों जो है रिश्तेदार बन गए। अब रिश्तेदार बन गए तो आना जाना चलते रहता है, खबर लेना पड़ता है। तो खबर लेने के लिए उन्होंने खबरी भेजा, जिसको हम लोग राजदूत कहते हैं, और वो था, ठीक, ध्यान रखिएगा, मेगस्थनीज, ठीक। तो ध्यान रखिएगा सेल्यूकस निकेटर ने अपना एक राजदूत भेजा भेजा जिसका नाम था मेगस्थनीज। क्या नाम था? मेगस्थनीज। इसी मेगस्थनीज की रचना का नाम है इंडिका। तो तत्कालिक समय में जो जितना समय तक वो भारत में रहा, भारत में भ्रमण किया, उन सारी जानकारी को इसने इंडिका में लिख दिया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो मेगस्थनीज कहाँ किसके दरबार में आया? तो चंद्रगुप्त मौर्य के। एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा, मेगस्थनीज किसके दरबार में आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के। वो किसका राजदूत था? तो भाई वो सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के समय ही प्रथम जैन संगति हुई थी। जैन संगति मतलब जैन सम्मेलन। कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में। हम लोग पढ़ चुके हैं, दो जैन सम्मेलन हुआ है, पहला हुआ पाटलिपुत्र में और दूसरा दूसरा हुआ है वल्लभी गुजरात में। ठीक है, एक हुआ है तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व और एक हुआ है आपका पांच सौ बारह ईस्वी पूर्व। ठीक है, ध्यान रखिएगा, तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व और आपका दूसरा हुआ है पांच सौ बारह। ठीक, दूसरा को छोड़िए, तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व हुआ है, ध्यान रखिएगा, और दूसरा पांच सौ बारह ईस्वी पूर्व। ठीक, तो ध्यान रखिएगा इस समय यानी कि अब इस चीज को हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले क्लासेस में, बौद्ध धर्म में चंद्रगुप्त के बारे में हमने ये पढ़ा था कि जब एक भीषण अकाल होता है, हालांकि इसका वर्णन आगे है, ठीक, उस चीज को वहां पर मैं बता दे रहा हूँ। ठीक, चलिए कहाँ पर है यार वर्णन, हम यहाँ पर एक चीज की चर्चा कर लेते हैं कि किस प्रकार बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से आपका चंद्रगुप्त मौर्य का संबंध था। ध्यान रखिएगा, ठीक है, आपको हमने अकाल के बारे में बताया था कि बहुत भीषण अकाल पड़ा था, किसके नेतृत्व में? ठीक, तो चंद्रगुप्त मौर्य के नेतृत्व में। जब ये चंद्रगुप्त मौर्य वहां के राजा थे तो तेरह साल का भीषण अकाल पड़ा था और इसी भीषण अकाल से, ठीक है, ग्रस्त होके, त्रस्त होके चंद्रगुप्त मौर्य जो है, ठीक, जैन धर्म के साथ, जैन गुरु भद्रबाहु के साथ दक्षिणी भारत की ओर चल जाते हैं। और दक्षिण भारत का कर्नाटक के मैसूर के पास, ध्यान रखिएगा, मैसूर ठीक कर्नाटक पे है, उसी के निकट एक पर्वत है स्वर्णगिरी, चंद्रगिरी पर्वत। तो उसी पर्वत पे वो पहुंचते हैं, वहां पर ठीक जैन धर्म का साधना करते हैं, तपस्या करते हैं और अपने जीवन के अंतिम समय में संलेखना विधि द्वारा अपने प्राण को त्याग देते हैं। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। तो पहला प्रश्न ये हो जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म के अनुयायी थे? तो आप क्या बताएंगे? चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो जैन धर्म के अनुयायी थे। क्लियर है इतना? कहाँ गए थे? तो दक्षिण भारत। कहाँ पर? तो आपके गए थे वो भद्र, आपके सॉरी कर्नाटक, कर्नाटक के मैसूर, मैसूर के श्रवणबेलागोल नामक स्थान पे, ध्यान रखिएगा, श्रवणबेलागोल के नाम से उस स्थान को जानते हैं। पर्वत का नाम पूछेगा तो चंद्रगिरी पर्वत का नाम आप बताइएगा। हालांकि दो पर्वत है, चंद्रगिरी और स्वर्णगिरी, कुछ पुस्तकों में दोनों मिलता है, कुछ पुस्तकों में चंद्र आपका ठीक स्वर्णगिरी मिलता है तो कुछ पुस्तकों में चंद्रगिरी पर्वत मिलता है। क्लियर है? डाउट नहीं रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, ये चीजें हो गई यहाँ पर। हाँ, एक चीज और ध्यान रखिएगा, वहां पर ठीक गोमतेश्वर की प्रतिमा है, ठीक ध्यान रखिएगा, ये ठीक जैन स्वामी की प्रतिमा है, ठीक नग्न प्रतिमा है, बहुत बड़ी प्रतिमा है जिसमें दुग्धाभिषेक होता है। ठीक, कुछ वर्ष में, समय तो मुझको याद नहीं है ठीक, लेकिन उसमें कुछ वर्ष के बाद हमेशा दूध का अभिषेक करते हैं, बहुत बड़ा आयोजन होता है। तो ध्यान रखिएगा, ये मूर्ति छोटी मोटी मूर्ति नहीं है, काफी विशाल मूर्ति है। तो गोमतेश्वर की प्रतिमा कहाँ है? तो गोमतेश्वर की प्रतिमा ठीक दक्षिण भारत कर्नाटक में है, ध्यान रखिएगा। क्या होता है, तो किससे संबंधित है? तो ये जैन धर्म से संबंधित है। चलिए ठीक है, अब आ जाइए यहाँ पर, ठीक है, जस्टिन, जस्टिन जो है इन्होंने चंद्रगुप्त सेना के बारे में चर्चा किया है। ये हमेशा देखते थे कि चंद्रगुप्त की सेना जो है ठीक है साम्राज्य विस्तार पे काफी ध्यान देती थी, इसलिए इसने क्या कहा है, चंद्रगुप्त की सेना को डाकुओं का गिरोह कहा है। ये कैसे हैं? तो ये डाकुओं के गिरोह है। ठीक है, चलिए दूसरा स्टेटमेंट इन्हीं का है कि चंद्रगुप्त मौर्य को इसने क्या कहा है, सेंड्रोकोट्स। ध्यान रखिएगा, ये पूछा जाता है ना, ठीक। सेंड्रोकोट्स का संबंध यूनानी साहित्य में है और उस यूनानी साहित्य में सेंड्रोकोट्स का जो नाम है वो किसके संदर्भ में लिया जा रहा है, वो तो लिया जा रहा है आपके चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। ध्यान रखिएगा, ये यूनानी नाम है। अब हम यहाँ कहते हैं चंद्रगुप्त मौर्य, तो उनको वहां पर क्या कहा जा रहा है, सेंड्रोकोट्स कहा जा रहा है। क्लियर है? चलिए अब हम अगला देख रहे हैं, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट है। प्लूटार्क, इनके बारे में भी जान लीजिए। प्लूटार्क ने कहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य के पास छह लाख की सेना थी। कितना? सिक्स लैक्स। ध्यान रखिएगा, उसके पास छह लाख की सेना थी और इसी छह लाख की सेना के बदौलत उसने संपूर्ण भारत को रौंद डाला। इस चीज को ध्यान रखिएगा ना, अर्थात कहने का तात्पर्य है संपूर्ण भारत को जीत डाला। क्लियर है? किसने कहा है? प्लूटार्क, पूछा जाता है। ठीक, नेक्स्ट है, ठीक, यहाँ पर महावंश। महावंश जो है जैन धर्म का एक ग्रंथ है और इसी महावंश में इन्होंने ठीक चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य के बारे में बताया है। क्या बताया है? ठीक, सकल जम्बू द्वीप एक शब्द आता है, ध्यान रखिएगा, सकल जम्बू द्वीप का शासक, अर्थात संपूर्ण जो जम्बू द्वीप है, भारत है, उसका शासक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, जम्बू द्वीप का मतलब भारत से है। यहाँ एक चीज और बताने का, बताना है आपको कि चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासन का परम उद्देश्य है वो रहा है प्रजा का सुख। क्या रहा है? प्रजा का सुख। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य जो है, ठीक, इन्होंने अपने शासन के समय अपने पूरे साम्राज्य को कितने भाग में बांट के रखा था? चार भाग में। ठीक है, ध्यान रखिएगा, उत्तरापथ, दक्षिणापथ, ठीक है, आपका पूर्व का और एक पश्चिम का। तो ध्यान रखिएगा, एक एक करके आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, पहला है गया उत्तरापथ। उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला, ये यहाँ पर है भाई तक्षशिला, ठीक, ध्यान रखिएगा। उत्तरापथ की पथ की राजधानी कहाँ? उत्तरापथ, ध्यान रखिएगा, उत्तरापथ की राजधानी कहाँ? तो तक्षशिला, वर्तमान पाकिस्तान में। और इसी तक्षशिला के पंडित थे, आचार्य थे चंद्रगुप्त मौर्य। क्लियर है? ठीक है, दक्षिण आ जाइए स्वर्णगिरी, ठीक, ये कर्नाटक है, कर्नाटक का स्वर्णगिरी, ठीक, तो ये है आपका, ठीक, स्वर्णगिरी, ध्यान रखिएगा।
स्वर्णगिरी। क्लियर है? ठीक, पूर्वी हिस्सा है, ध्यान रखिएगा, सबसे पूर्वी हिस्सा अवंती, अवंती मतलब उज्जैन, ये आपका अवंती। ठीक, तो उज्जैन ये इनका सबसे पूर्वी हिस्सा था, यानी एक अलग प्रांत, ध्यान रखिएगा। कुल कुल मिला के चार प्रांत में बांटा था, एक दो तीन और चार। फिर अगला प्रांत था प्राची, और वो प्राची कौन है? पाटलिपुत्र में, ध्यान रखिएगा, पाटलिपुत्र। ठीक, क्लियर है। चलिए, तो ध्यान रखिएगा, ठीक, बिंदुसार के समय कितने दरबार, कितने प्रांत थे? तो कुल मिला के चार प्रांत थे। संपूर्ण भारत को उन्होंने चार भागों में बांट के रखा था प्रशासन के सुविधा के दृष्टिकोण से। ध्यान रखिएगा, प्रशासन के सुविधा के दृष्टिकोण से। यहाँ पर मैं एक और चीज बता दूं कि जिस समय, ठीक है, ये शासक थे, ध्यान रखिएगा, बिंदुसार शासक थे, तो उस समय तक्षशिला में विद्रोह हुआ था। तो उस विद्रोह को दबाने के लिए सबसे पहले बिंदुसार ने सुसीम को भेजा था। ठीक है, उन्हीं का पुत्र है सुसीम। उसके बाद जब दूसरी बार विद्रोह हुआ, उस विद्रोह को शांत नहीं हो पाया सुसीम के नेतृत्व में, तब अशोक को भेजा गया। ध्यान रखिएगा, ये पूछा जाता है कि तक्षशिला में हुए विद्रोह को दबाने के लिए किसको भेजा गया? तो पहले सुसीम को भेजा गया, और दूसरी बार किसको भेजा गया? ठीक, अशोक को भेजा गया। कहाँ? तक्षशिला में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब आ जाइए, ठीक, बिंदुसार। ध्यान रखिएगा, बिंदुसार जो है अशोक के पुत्र थे। ठीक, बिंदुसार कौन थे? अशोक के पुत्र। ठीक, अब ध्यान रखिएगा, इनका उपनाम बहुत फेमस नाम है, अमित्रोघात या अमित्रोचेट्स, ऐसा नाम से जाना जाता है। ठीक, ध्यान रखिएगा, इनका यूनान से संबंध है, इसलिए यूनानी साहित्य में हमेशा एक शब्द आएगा, यूनानी साहित्य में इनको किस नाम से जाना जाता था? तो यूनानी साहित्य में इनको अमित्रोचेट्स के नाम से जाना जाता था। ठीक, जिसको हम हिंदी में कहेंगे तो अमित्रघात। क्या कहेंगे? अमित्रघात, यानी कि शत्रुओं शत्रुओं का नाश करने वाला। क्या करने वाला भाई? शत्रुओं का, शत्रु का नाश करने वाला। ठीक है, चलिए अब ध्यान रखिएगा, ठीक, अमित्रघात का अर्थ तो हमने बता दिया भाई, शत्रुओं का नाश करने वाला, लेकिन ये अर्थ निकाला किसने है? तो इसने निकाला है, फ्लीट ने निकाला है। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक, किस विद्वान ने कहा है कि, किस विद्वान द्वारा ये बताया गया है कि अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रुओं का विनाश करना, तो किसके द्वारा? फ्लीट के द्वारा। क्लियर है? चलिए ध्यान रखिएगा, इससे पहले यानी कि ये आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे, ध्यान रखिएगा। ठीक, इससे पहले ध्यान, बिंदुसार से पहले शासक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य क्या किस धर्म को मानने वाले? तो जैन धर्म को मानने वाले थे। और ये जो है आपके बिंदुसार है, ये आजीवक संप्रदाय को मानने वाले थे। ठीक है, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो आजीवक संप्रदाय की स्थापना मखल्ली पुत्र गोसाल ने की थी। ध्यान रखिएगा, मखली पुत्र, मुखल्ली पुत्र गोसाल। क्लियर है? चलिए अगला देख लेते हैं, प्लिनी एक इतिहासकार है।
इन्हों, इन्होंने कहा है, ठीक, ध्यान रखिएगा, बिंदुसार के दरबार, जैसे जिस प्रकार मेगस्थनीज आया था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, उसी प्रकार दो, ठीक, अलग अलग यात्री, दो अलग अलग राजदूत बिंदुसार के दरबार में आते हैं। तो सबसे पहला स्टेटमेंट है प्लिनी के अनुसार। प्लिनी ने कहा है कि बिंदुसार के दरबार में टालमी फिलाडेल्फस द्वितीय, ठीक, इतिहास मतलब आपके राजा है, ठीक, टालमी फिलाडेल्फस द्वितीय का राजदूत कौन आया था? डायनोसियस आया था। ठीक, ध्यान रखिएगा, ये बार बार पूछा जाता है किसका राजदूत, तो टालमी फिलाडेल्फस द्वितीय, ठीक, कौन आया था? तो डायनोसियस आया था। क्लियर है? ठीक, तो इतना याद रखिएगा। दूसरा याद रखिएगा, ठीक, ये तो प्लिनी के अनुसार हो गया। दूसरा है स्ट्रोबो के अनुसार। स्ट्रोबो ने कहा है कि ठीक है, एंटियोकस प्रथम एक राजा था वहां का और उसका राजदूत आया था डाइमेकस। कौन आया था भाई? डाइमेकस। अब यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, एक कहानी है छोटा सा, उस चीज को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जब बिंदुसार के दरबार में, ठीक, कौन आया? डाइमेकस आया। तो डाइमेकस से जब मिले, दोनों की मुलाकात हुई, बिंदुसार, ध्यान रखिएगा, बिंदुसार वर्सेस, ठीक, डाइमेकस। तो बिंदुसार ने, ठीक, बहुत सारा इनको मतलब, ठीक, ओ, क्या कहते हैं, अतिथि सत्कार किया। अतिथि सत्कार के साथ साथ बहुत सारा सम, सम्मान किया, बहुत सारे भेंट इनको दिए, ठीक है। लेकिन बिंदुसार ने कुछ मांग रख दी डाइमेकस के सामने। तो ध्यान रखिएगा, इतिहास में बार बार पूछा जाता है, बिंदुसार ने तीन चीजों की मांग करी। कौन कौन सा चीज है उस चीज को ध्यान रखिएगा। सबसे पहला चीज था मीट, पहला चीज था मीठी मदिरा। क्या चीज? मीठी मदिरा, ठीक। इसका मतलब है कि उस समय का मदिरा कड़ुआ रहा करता होगा, ठीक है। मीठी मदिरा इनको पहला डिमांड था। क्या चाहिए हमको? मीठी मदिरा, ठीक। दूसरा क्या चीज चाहिए भाई? अंजीर चाहिए, सूखे अंजीर, ध्यान रखिएगा, सूखे अंजीर, ठीक। इन इनका डिमांड से आपको समझ में आ सकता है ये विदेश से आना है भाई, ठीक है, बगल कहीं आना नहीं है, ठीक। इसका मतलब है इनकी उपलब्धता नहीं थी वहां पर। तो मीठी मदिरा, सूखे अंजीर और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज मांग डाला इन्होंने, ठीक, वो था संत, ठीक, यानी कि दार्शनिक, संत नहीं कहना चाहिए, ठीक, दार्शनिक कहना चाहिए, फिलोसोफर, दार्शनिक, ठीक। तो तीन चीजों की मांग करी कि इन्होंने, बिंदुसार ने डाइमेकस से कहा कि आप मेरे लिए, ठीक, मीठी मदिरा भिजवा दीजिए, सूखी अंजीर भिजवा दीजिए और कुछ दार्शनिक भिजवा दीजिए। जब ये गए, ठीक, एंटियोकस प्रथम के पास, कौन? डाइमेकस, इन्होंने बताया कि ऐसा ऐसा डिमांड आया है, ठीक, इस डिमांड को सप्लाई करना है। तो ध्यान रखिएगा, एंटियोकस प्रथम ने बोला भाई बिल्कुल कीजिए, लेकिन दार्शनिक मत दीजिए। दार्शनिक का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो तीक्ष्ण बुद्धि वाला हो, ठीक है, और वो अगर दार्शनिक दे देगा तो समझिए दिमाग दे दिया, दिमाग दे दिया मतलब समझिए वो उसका यूज जो है किसी भी प्रकार से कर सकता है, और वो then नहीं देना है। ध्यान रखिए कि दिमाग जो है हमेशा आपको अपने पास रखना है, बाकी चीजें दे दीजिए, वस्तु देने में कोई दिक्कत नहीं है, दिमाग नहीं देना चाहिए, ठीक है, देना चाहिए वर्तमान समय में भी दीजिए, जितना बांटोगे उतना बढ़ता है ज्ञान, ठीक। तो ज्ञान की बात अलग है, यहाँ पर इन्होंने मना कर दिया। ध्यान रखिएगा बिंदुसार के संबंध में ध्यान रखिएगा। अगला देख लेते हैं, ठीक, ये चीजें हो चुकी है, चलिए ठीक, ये चीजें हम देख चुके हैं, आगे बढ़ते हैं हम। अगला चीज है हमारा बिंदुसार, ठीक। तो बिंदुसार के समय में हमने ये भी देखा है कि बिंदुसार के समय में तक्षशिला में कितने बार विद्रोह हुए हैं, दो बार विद्रोह हुए हैं, चर्चा कर चुके हैं, ठीक। पहली बार सुसीम को भेजा गया, ठीक, और दूसरी बार अशोक को भेजा गया। ध्यान रखिएगा, बिंदुसार को, बिंदुसार ने अशोक को और बाद में सुसीम को भेजा गया, भेजा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, शायद मैं क्रम को आगे पीछे बोल डाला हूँ, ठीक, सुधार लीजिए, ठीक है। बिंदुसार ने अशोक को और बाद में सुसीम को भेजा, क्लियर है। चलिए ठीक, बिंदुसार को वायु पुराण में ध्यान रखिएगा, दो अलग अलग स्थान पे इनका और नाम है ना, वायु पुराण में भद्रसार के नाम से और आपके जैन ग्रंथों में सिंहसेन के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, भद्रसार सिंहसेन, ठीक, यानी बिंदुसार इज इक्वल टू अमित्रोघात, ठीक, इज इक्वल टू, ठीक, अमित्रोचेट्स, साथ ही साथ भद्रसार और आपका, ठीक, सिंहसेन, ठीक, ये चार नामों से किसको जाना गया है, बिंदुसार को जाना गया है, ठीक है। चलिए चाणक्य ने ध्यान रखिएगा, अब यहाँ चाणक्य के बारे में है, चाणक्य जो है, चाणक्य का जीवन अवधि की बात करते हैं, चाणक्य जो है तीन, ठीक है, मौर्य वंश के राजाओं का, ठीक है, नेतृत्व किया था, अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य के बाद तीन शासकों, दो और शासकों का उन्होंने क्या किया, मार्गदर्शन किया था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद उनका उत्तर, उत्तराधिकारी कौन बना, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, बताइए कौन बना। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनका उत्तराधिकारी राधागुप्त बना, ध्यान रखिएगा, कौन बना भाई, राधागुप्त, ठीक है, क्लियर है ये चीजें, ठीक। एक और स्टेटमेंट आता है, ध्यान रखिएगा, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मखतली पुत्र गोशाल, ध्यान गोशाल लिखा है, ये गोशाल होगा, ध्यान रखिएगा, गोशाल, मखल्ली पुत्र गोशाल, इन्होंने इनको एक दंडी कहा है, ठीक, एक और नाम मिल गया, क्या हो गया, एक दंडी, एक दंडी, ठीक। फिर अमित्रोघात, अमित्रोघात अर्थात अमित्रोचेट्स, तो यहीं पर एक जगह रख लीजिए आप सारी चीजों को, क्या कहा, क्या क्या कहा गया है बिंदुसार को, अमित्रोघात, भद्रसार, सिंहसेन और एक दंडी, क्लियर है।